विपक्षी दलों ने अपने गठबंधन का नाम इंडिया रखा है। उसी दिन से बीजेपी बुरी तरह से घबरा गई है। पार्टी के नेता ऐसे ऐसे बयान दे रहे हैं जिससे बीजेपी खुद मुसीबत में फंसती दिख रही है। मुसीबत तो इंडिया पर पीएम मोदी ने भी अपनी पार्टी की बढ़ा रखी है, तो सांसद भी पीछे नहीं है। तो कैसे इंडिया के नाम पर फंस गई बीजेपी, देखते हैं ये रिपोर्ट। 18 जुलाई को बेंगलुरु में विपक्षी गठबंधन ने अपने गठबंधन का नाम इंडिया यानी Indian National Developmental Inclusive Alliance रखने का ऐलान किया। इसके बाद से बीजेपी परेशान दिखाई दे रही है। बीजेपी नेता जो खुद को सोशल मीडिया पर इंडिया बताते थे, वो अब खुद को भारतीय बोल रहे हैं। पीएम मोदी इंडिया की तुलना इंडियन मुजाहिदीन और ईस्ट इंडिया कंपनी से कर रहे हैं, तो बीजेपी के सांसद इससे भी आगे निकल गए। बीजेपी सांसद ने देश का नाम इंडिया हटाने की मांग कर दी है। बीजेपी सांसद नरेश बंसल ने राज्यसभा में विशेष उल्लेख के जरिए ये मांग की और इंडिया नाम को संविधान से हटा दिया है।
अंग्रेजों ने देश का नाम भारत से बदलकर इंडिया कर दिया। भारत के स्वतंत्रता सेनानियों की मेहनत और बलिदानों के कारण जब उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ और संविधान में 1950 में लिख दिया india that is bharat, जबकि हमारे देश का नाम हजारों साल से भारत ही रहा है। भारत को भारत ही बोला जाना चाहिए, इसके बजाय लिखा गया india that is bharat. Bharatvarsh इस देश का वास्तविक नाम है। देश का अंग्रेजी नाम इंडिया शब्द गुलामी की निशानी है। देश को मूल और प्रमाण प्रमाणिक नाम भारत से ही मान्यता दी जानी चाहिए। अतः आज़ादी के अमृतकाल में अंग्रेजी गुलामी के प्रतीक को हटा इस पुण्य पावन धरा का नाम संविधान के अनुच्छेद एक में संशोधन कर India that is Bharat, India that is हटाकर भारत रखा जाए और भारत माता को दासता की इस नाम रूपी बेड़ियों से आज़ादी दी जाए। धन्यवाद।
इंडिया उपनिवेशिक और दासता का प्रतीक है, इसलिए देश का नाम इंडिया नहीं रहना चाहिए। बंसल ने कहा कि पिछले वर्ष 15 अगस्त को पीएम मोदी ने भी लाल किले से कहा था कि देश को दासता के प्रतीक चिन्हों से मुक्त होना चाहिए। भाजपा सदस्य ने कहा, अंग्रेजों ने भारत का नाम बदलकर इंडिया कर दिया। 1947 में देश आजाद हुआ और 1950 में संविधान में लिखा गया, जिसमें लिखा गया कि India that is Bharat, India जो कि भारत है। अब संविधान के अनुच्छेद 1 में संशोधन कर इंडिया that is हटाया जाए। बीजेपी सांसद और पीएम मोदी के बयान से एक बात साफ हो गई है कि इंडिया नाम से अब बीजेपी बुरी तरह से डरी हुई दिखाई दे रही है। संसद में सत्ता पक्ष के सदस्य जैसे ही मोदी मोदी के नारे लगाते हैं, उसके जवाब में विपक्षी दल इंडिया इंडिया बोलना शुरू कर देते हैं, जिसके आगे मोदी का नाम फीका पड़ जाता है। इंडिया के आगे कमजोर पड़ती बीजेपी की ये बौखलाहट अब खुलकर सामने आने लगी है और उसके सांसद को देश के नाम से ही अब नफरत होती दिख रही है। DB LIVE की रिपोर्ट।